दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम 15 बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में बालू नहीं मिल रहा तो अब नंबर घुमाइए, खनन विभाग के अधिकारी करेंगे मदद। जी हां, बिहार में बालू के अवैध खनन के मामले सामने आने के बाद प्रशासन काफी एक्टिव हो गया है। वहीं दूसरी तरफ राज्य में निर्माण कार्य के लिए उचित दर पर बालू नहीं मिलने से लोग काफी परेशान हैं। बालू नहीं मिलने की खबरों के बीच आम लोगों, ठेकेदारों और ट्रांसपोर्टर की मदद के लिए खान एवं भूतत्व विभाग ने नई व्यवस्था की है। अब 16 जिलों के खनन अधिकारी को यह जिम्मेदारी दी गई कि वे लाइसेंसधारी खुदरा विक्रेताओं से निर्माण कार्य के लिए बालू उपलब्ध करवाने में मदद करें। इसके अलावा किसी भी तरह की असुविधा होने पर विभाग ने 0612 22 15 350 और 22 15 351 पर संपर्क करने की अपील की है। इन 16 जिलों में अरवल, औरंगाबाद, बांका, begusarai, भागलपुर, भोजपुर, जमुई, जहानाबाद, मुंगेर, नालंदा, नवादा, पटना, रोहतास, सारण, शेखपुरा और वैशाली शामिल है। बड़ी खबर, अब ग्रेटर पटना से चलेगी सीएनजी बसें। बिहाटा, फतुहा और हाजीपुर के लिए परिवहन निगम को मिली 50 नई बसें। जी हां, राजधानी पटना में प्रदूषण कम करने के लिए अब केवल सीएनजी बसें चलेगी। इसके अलावा बिहाटा, फतुहा व हाजीपुर में सीएनजी बसें चलाई जाएगी। परिवहन निगम को मिली 50 नई बसों को अलग अलग रूटों पर चलाने की तैयारी है। सीएम नीतीश कुमार इसका उद्घाटन शीघ्र करेंगे। इसके लिए सीएम सचिवालय से उद्घाटन तिथि का इंतजार हो रहा है। आपको बता दें कि इस माह के अंत तक कभी भी सारी नई सीएनजी बसें सड़कों पर दिखेगी। राजधानी पटना में लोकल रूटों के अलावा बिहाटा रूटों को मिलाकर लगभग 40 बसें चलाई जाएगी। इसके अलावा 10 बसें पटना सिटी सहित फतुहा व हाजीपुर के लिए चलेगी। पहले चरण में इन जगहों पर सीएनजी बसें चलाने के लिए पटना से सटे दूसरे शहरों के लिए भी चलाने की योजना है। सारी बसें गांधी मैदान से विभिन्न रूटों के लिए खुलेगी। इससे यात्रियों को काफ़ी सुविधा मिलेगी। बड़ी खबर, बिहार में 18,000 से अधिक तालाब, आहार, पाइन और कुआं पर है अवैध कब्जा, सरकार अब करेगी अतिक्रमण मुक्त। जी हां, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग को जल जीवन एवं हरियाली अभियान के तहत तालाब, पोखर, आहार, पाइन और कुआं को अतिक्रमण मुक्त कराने का टास्क मिला है। जिला प्रशासन भी इसमें मदद करेगा। राज्य भर में 2000 से अधिक जल संचयन के स्रोत यानी कि तालाब, पोखर आदि तथा 8,500 से अधिक कुओं को कब्जा मुक्त कराना होगा। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने रिमोट सेंसिंग के माध्यम से उपलब्ध कराई गई सूची के आधार पर तालाब, पोखर, आहार, पैन की पहचान की है। इन सार्वजनिक जल स्तरों की संख्या 72,960 है और 81,727 सार्वजनिक कुएं चिन्हित किए गए हैं। विभाग ने सत्यापन में पाया गया कि 17,625 तालाब, पोखर, आहार व पइन पर लोगों ने कब्जा कर लिया है, जिसे अब अतिक्रमण मुक्त कराने का उन्हें टास्क दिया गया है। बड़ी खबर, राज्य के ट्रेन यात्रियों को राहत। पाटलिपुत्र से मुजफ्फरपुर व दरभंगा समेत 4 जोड़ी पैसेंजर ट्रेनें आज से चलेगी। जहां राजधानी के लोगों को अब मुजफ्फरपुर और दरभंगा जाने के लिए विकल्प में बढ़ोतरी होगी। रेलवे ने पाटलिपुत्र जंक्शन से मुजफ्फरपुर व दरभंगा के लिए 2 जोड़ी पैसेंजर ट्रेनों की शुरुआत करने की घोषणा की है। इन 2 जोड़ी पैसेंजर स्पेशल समेत कुल 4 जोड़ी ट्रेनें फिर से चलाई जाएगी। आपको बता दें कि जिन ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा उसमें ट्रेन संख्या 05253 और 05254 मुजफ्फरपुर पाटलिपुत्र मुजफ्फरपुर, इसके अलावा 05255 और 05256 समस्तीपुर मुजफ्फरपुर समस्तीपुर, इसके अलावा 05257, 05258 मुजफ्फरपुर नटकटियागंज मुजफ्फरपुर और 05265 और 05266 पाटलिपुत्र दरभंगा पाटलिपुत्र पैसेंजर स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएगी। बड़ी खबर, सीएम नीतीश के इस फैसले के बाद बिहार में बदल जाएगी यह व्यवस्था। जहां राज्य में अब सरकारी सहायता से आरवा चावल के मिल नहीं लगेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जन वितरण दुकानों में उसना चावल देने को स्वास्थ्य के लिहाज से बेहतर माना तो सहकारिता विभाग ने उसना चावल मिलों पर ही काम करना शुरू कर दिया है। विभाग नई मिलों की DPR तो बनाई गई, साथ ही पुराने आरवा चावल मिलों को उसना में बदलने की लागत का भी आकलन करेगा। लागत अनुमान के अनुसार हुआ तो यह नए मिलों के साथ पुराना का भी उसना में बदलने की प्रक्रिया होगी। बड़ी खबर, पशुपति पारस ने सांसद प्रिंस राज को दी बिहार की कमान, 7 राज्यों में नए अध्यक्ष। जी हां, लोजपा में पशुपति पारस और चिराग पासवान के बीच चल रही लड़ाई में लगातार चाचा अपने भतीजे पर भारी पड़ते जा रहे हैं। लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने 7 राज्यों में नए प्रदेश अध्यक्षों को पार्टी की कमान देनी शुरू कर दी है। पहले चरण में उन्होंने 7 राज्यों के नए अध्यक्ष बनाए हैं। खास बात यह है कि सांसद प्रिंस राज को उन्होंने एक बार फिर बिहार की बागडोर थमा दी है। साथ ही यूपी के श्री प्रकाश सिंह को पार्टी में राष्ट्रीय सचिव की जिम्मेदारी दी है। केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने कल 7 राज्यों में नए अध्यक्ष का मनोनयन कर उनका पत्र भी जारी कर दिया है। यह जानकारी पार्टी के प्रवक्ता श्रवण कुमार अग्रवाल ने दी है। उन्होंने कहा कि बिहार के प्रदेश अध्यक्ष प्रिंस राज, झारखंड के विकास रंजन उर्फ पप्पू सिंह, उत्तर प्रदेश के ललित नारायण चौधरी, महाराष्ट्र के रवि गरुड़, ओडिशा के वीरेंद्र कुमार बैंग, त्रिपुरा के रुमकर और दादर नगर हवेली व दामन दीव का नया प्रदेश अध्यक्ष अमित नरेश राठी को बनाया गया है।
तो वहीं दूसरी तरफ गठबंधन को लेकर चुनाव के पहले फैसला लेंगे चिराग, जनसंख्या नियंत्रण के मुद्दे पर बीजेपी के विरोध में उतरे। जी हां, एलजेपी अध्यक्ष चिराग पासवान ने जनसंख्या नियंत्रण के मसले पर बीजेपी के स्टैंड का विरोध कर दिया है। चिराग पासवान ने खुले तौर पर कहा है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने से नहीं बल्कि जागरूकता से होगा। दिल्ली से पटना पहुंचे चिराग पासवान ने जब जनसंख्या नियंत्रण को लेकर सवाल किया गया तो चिराग ने कहा कि जागरूकता से ही इन समस्या को खत्म किया जा सकता है। SC/ST act के मसले पर भी यही हुआ था। यह पूछे जाने पर चिराग पासवान तेजस्वी यादव के साथ क्या जाने वाले हैं, क्या महागठबंधन में एलजेपी शामिल होगी? चिराग पासवान ने कहा कि उनका पूरा फोकस इस वक्त आशीर्वाद यात्रा पर है। बड़ी खबर, बिहार में कमजोर पड़ा मानसून, 17 जिलों में सामान्य से कम हुई बारिश। जी हां, जून महीने में बिहार के अंदर मानसून पूरी तरह से प्रभावी रहा, लेकिन जुलाई के दूसरे हफ्ते में राज्य के अंदर मानसून कमजोर पड़ गया है। बिहार के 17 जिलों में सामान्य से कम बारिश रिकॉर्ड की गई है। उत्तर बिहार के इलाके में जहां अब तक लगातार बारिश देखी गई है, वहां भी बारिश से थम चुकी है। पटना समेत 19 जिलों में बारिश नहीं हुई, जबकि 17 जिलों में सामान्य से कम बारिश रिकॉर्ड की गई है। पटना के साथ साथ गया, औरंगाबाद, अरवल समेत कुल 19 जिलों में बुधवार को भी बारिश नहीं हुई, जबकि जमुई और खगड़िया समेत 17 जिलों में सामान्य से कम बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी दिशा से चलने वाले तेज हवा की वजह से बंगाल की खाड़ी से आने वाले निम्न हवा के दबाव में तीव्रता दिखाई दे रही है। इसके अलावा मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक अगले 48 से 72 घंटे के दौरान उत्तर बिहार में एक बार फिर बारिश हो सकती है। पटना, गया, बेगूसराय समेत बिहार के दक्षिणी हिस्से में हल्की बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, राज्य में उफान पर नदियां, गंडक के तेवर बरकरार, गंगा और बागमती के जलस्तर में कमी से राहत। जी हां, राज्य के सभी प्रमुख नदियां अपनी सीमा से सिमटने लगी है, लेकिन बूढ़ी गंडक के तेवर अभी बरकरार है। बूढ़ी गंडक नदी रसोड़ा रेल पुल के पास लाल निशान से लगभग 3.25 मीटर ऊपर बह रही है। गंगा का जलस्तर पटना से भागलपुर तक नीचे उतरा है। बागमती समस्तीपुर में अपनी सीमा में आ गई है, लेकिन मुजफ्फरपुर और दरभंगा में अभी भी लाल निशान से ऊपर बह रही है। गंगा का जलस्तर पटना से भागलपुर तक गिरा हुआ है। कोसी नदी का डिस्चार्ज गुरुवार को थोड़ा कम हुआ है। खगड़िया जिले में यह नदी भी लाल निशान से 1 मीटर 100 सेंटीमीटर ऊपर है। इस नदी से गुरुवार को बराहा क्षेत्र में 1,19,000 तो बराज पर 1,64,000 घनसेक पानी निकल रहा है। गंडक का डिस्चार्ज काफी घट गया है। इस नदी से वाल्मीकि नगर बराज पर 1,68,000 घनसेक पानी मिल रहा है।
अगली बड़ी खबर, बाढ़ से बचाव के लिए छोटी नदियों को जोड़ेगी बिहार सरकार, नदियों का हुआ चयन। जी हां, सूचना एवं जनसंपर्क सह जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने एक निजी टेलीविजन चैनल से बातचीत में कहा है कि राज्य में बाढ़ का प्रभाव कम करने के लिए छोटी नदियों को जोड़ने की योजना है। इस संबंध में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी बैठक के दौरान इस तरह का प्रयोग करने का निर्देश दिया था। मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि राज्य सरकार अपने बजट से फिलहाल उत्तर और दक्षिण बिहार की एक एक नदियों का चयन कर उन्हें जोड़ने की योजना पर विचार कर रही है। अगली बड़ी खबर, हवाई सर्वेक्षण के बाद सीएम नीतीश का निर्देश, जिलाधिकारी अपने जिलों के बाढ़ प्रभावित इलाकों में तत्काल सहायता पहुंचाइए। जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल बेगूसराय, खगड़िया, भागलपुर, मधेपुरा, नालंदा, नवादा एवं पटना जिले के बाढ़ प्रभावित इलाकों का हवाई सर्वेक्षण किया। मुख्यमंत्री ने बाढ़ग्रस्त बेगूसराय जिले के चेरिया बेरियापुर, नावाकोठी, खगड़िया जिले के खगड़िया, गगोरी, मधेपुरा जिले के आलमनगर, भागलपुर जिले के खरीक, रंगरा, पीरपैती, गोपालपुर, साबोर, नालंदा जिले के रहुई, गिरियक, बिहार शरीफ, नवादा जिले के कोवाकोल, गोविंदपुर, नवादा तथा पटना जिले के समतच एवं दनियावा प्रखंड का हवाई सर्वेक्षण किया। हवाई सर्वेक्षण के दौरान जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा, जल संसाधन विभाग के सचिव संजीव हंस एवं मुख्यमंत्री के विशेष कार्य पदाधिकारी गोपाल सिंह भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने निर्देश देते हुए कहा कि सभी जिलाधिकारी अपने अपने जिले के बाढ़ प्रभावित इलाकों का जायजा ले, उसके आधार पर आकलन करें और जहां भी सहायता की जरूरत हो तत्काल उपलब्ध कराए। सभी चीजों का सही से आकलन होने पर आपदा पीड़ितों को सहायता पहुंचाने में सहूलियत होती है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि किसानों को कृषि कार्य में काफी नुकसान हुआ है, उसका ठीक से आकलन करें ताकि उन्हें सहायता पहुंचाई जा सके। बड़ी खबर, पटना में अब गाड़ी पार्किंग करने की समस्या से मिलेगी निजात, पीएमसी 38 जगहों पर बनाएगा स्मार्ट पार्किंग। जी हां, पटना में अब आपको जल्द पार्किंग के लिए होने वाली दिक्कत से निजात मिलने वाली है। इसके लिए पटना नगर निगम ने पायलट प्रोजेक्ट के तहत 38 जगहों पर स्मार्ट पार्किंग स्थल के तौर पर विकसित करने का फैसला लिया है। इसे लेकर नगर आयुक्त हिमांशु शर्मा ने कहा कि हरियाणा की एक निजी कंपनी को अगले 2 से 3 दिन में इसकी जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। पीएमसी को उम्मीद है कि अगस्त के आखिरी तक स्मार्ट पार्किंग सिस्टम तैयार हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, कोरोना की तीसरी लहर को लेकर तैयार हो रहा है बिहार, जुलाई में स्टाफ नर्स की भर्ती होगी पूरी। जी हां, कोरोना की तीसरी लहर को लेकर बिहार तैयार हो रहा है। अस्पताल में हेल्थ वर्करों की कमी को पूरा करने का काम तेजी से चल रहा है। इसी कड़ी में जुलाई माह में स्टाफ नर्स की बहाली का रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। काउंसलिंग के लिए 9 दिनों का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। 19 जुलाई से प्रक्रिया चालू होगी जो 29 जुलाई तक चलेगी। इसके लिए राज्य स्वास्थ्य समिति ने आदेश भी जारी कर दिया है। आदेश में कहा गया है कि बहाली की प्रक्रिया को जल्द पूरा कर लिया जाए।
बड़ी खबर, राज्य में इस बार फर्जी वोटर नहीं चलेंगे। बिहार पंचायत चुनाव में बूथ पर होगा बायोमेट्रिक मशीन, मतदाता की पहचान के लिए पहली बार होगा ये प्रयोग। जी हां, राज्य निर्वाचन आयोग ने पहली बार पंचायत चुनाव 2021 में हर बूथ पर बायोमेट्रिक मशीन लगाने का फैसला लिया है। बायोमेट्रिक मशीन से ही मतदाताओं की हाजिरी ली जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग के आकलन के मुताबिक आने वाले पंचायत चुनाव में 1,14,000 पोलिंग बूथ बनाए जाएंगे। आयोग ने इन सभी बूथों पर बायोमेट्रिक मशीन लगाने का फैसला लिया है। आयोग की तरफ से ये व्यवस्था बोगस वोटिंग रोकने के लिए की गई है। बूथ पर वोट डालने के लिए आने वाले वोटर का मतदान से पहले फिंगरप्रिंट लिया जाएगा। इसके साथ फेस रीडिंग भी की जाएगी। उसका पलक झपकते ही वीडियो लिया जाएगा। बड़ी खबर, पेट्रोल मूल्य वृद्धि और महंगाई के खिलाफ सड़कों पर उतरेगी आरजेडी। तेजस्वी बोले 18 और 19 जुलाई को होगा विरोध प्रदर्शन। जी हां, देश में बढ़ती महंगाई और पेट्रोल डीजल के मूल्य वृद्धि के खिलाफ राष्ट्रीय जनता दल ने हल्ला बोलने का फैसला किया है। इसी हफ्ते राजद बिहार में महंगाई के खिलाफ सड़कों पर उतरेगी। बुधवार को इसकी घोषणा करते हुए राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव ने राज्य और केंद्र सरकार पर हमला बोला है। तेजस्वी ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारें मिलकर गरीबों का खून चूसने का काम कर रही है। लगातार पेट्रोल डीजल एलपीजी की कीमत आसमान छूती जा रही है। 18 जुलाई को बिहार के सभी प्रखंडों में हम विरोध प्रदर्शन करेंगे। अगले दिन 19 तारीख को सभी जिला मुख्यालय पर विरोध प्रदर्शन होगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि एलजेपी के चिराग पासवान को महागठबंधन में शामिल होना चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।